तो हेलो गाइस, आज एक फिर से एक आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर आया हूँ। और कल जो मैंने आपको वीडियो डाला था कि exam SSC CHSL का पोस्टपोन नहीं होगा, उसके बाद मैंने आपसे बोला था कि आप कमेंट के नीचे जो है डालिएगा अपने क्वेश्चन जो भी हैं। मैंने सारे बहुत सारे क्वेश्चंस पढ़े, उनका जवाब दिया। जितने भी एक हज़ार से ऊपर कमेंट हो गए तो सबका तो नहीं, लेकिन हाँ जितने भी जेन्युइन कमेंट्स थे मैंने उसके ऊपर जो है आंसर किया। और मैंने सोचा कि यार जो आपके आंसर्स हैं उनको एक बार फिर से, कुछ क्वेश्चंस थे आप लोगों के जो कि मुझे बहुत आ, सही लगे, इंपॉर्टेंट थे, तो मैंने दोबारा फिर SSC को Call किया और मैंने सोचा कि चलिए एक बार फिर से ये वाले क्वेश्चंस उनसे पूछते हैं और देखते हैं कि उनका जवाब इस पर क्या रहता है और वो इस पर क्या बोलते हैं। तो ऑथेंटिक चीज़ मैं आपको फिर से बता रहा हूँ। दोबारा मैंने फिर से SSC Call किया। इस बार प्रयागराज ने फ़ोन, यानी उत्तर प्रदेश सेंट्रल जो रीजन है उनका, उनसे नहीं उठाया फ़ोन। दिल्ली का जो रीजनल ऑफिस है उन्होंने फ़ोन उठाया और उनसे मैंने सिंपल वही बात पूछी जो आप लोगों ने मुझसे बोली थी। तो सबसे पहली बात तो वही थी उनका, फिर से मैं बता दूं कि SSC का सीएचएसएल का Exam पोस्टपोन तो नहीं होने वाला है किसी भी हालत में, और जब तक बहुत वर्स्ट सिचुएशन नहीं आ जाती है कि कब कंप्लीट लॉकडाउन लग जाए पूरे भारत में या फिर किसी पूरे राज्य में, तो उसकी डेट रिवाइज़ करके आपको नई डेट दे दी जाएगी। ये मैंने आपको कल बताया था। सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो मुझे एक लगा वो ये था कि अगर सर मुझे कोरोना हुआ है तो मैं पेपर देने जा सकता हूँ कि नहीं जा सकता हूँ। तो इसका तो खैर सीधा सीधा आंसर तो, तो मैंने भी उसको कमेंट में लिख दिया उस बच्चे को कि बेटा नहीं जा सकते हो, वो लोग अलाउ ही नहीं करेंगे आपको, क्योंकि वो आपकी रिपोर्ट देखेंगे, टेम्परेचर वगैरह देखेंगे। तो फिर उसने दूसरा क्वेश्चन किया कि सर मुझे बताइए तो फिर इसमें मेरी क्या गलती, मेरे भविष्य की क्या गलती, अगर मुझे कोरोना हुआ है तो मुझे पेपर देने नहीं दिया जाएगा तो मेरा तो एक साल बर्बाद हो गया, तो मेरी क्या गलती। ये मुझे पॉइंट लगा, सही लगा। तो हालांकि मेरे पास इसका जवाब था, लेकिन मैंने सोचा चलो ठीक है SSC ऑफिस से पूछा जाए कि उनकी क्या राय है इस पर। मैंने फ़ोन किया, उनसे बोला कि सर ये बताइए कि जैसे अगर आप पोस्टपोन तो नहीं कर रहे हैं Exam किसी भी हालत में, लेकिन अगर कोई भी स्टूडेंट Exam देने जाता है और उसको अगर कोविड पॉजिटिव है वो, तो वो Exam देगा कि नहीं देगा। तो वो बोले आप कैसी बात कर रहे हो, बोले क्यों देगा, वो बिल्कुल नहीं देगा। उनका यही जवाब था, बोले बिल्कुल नहीं देगा। मैंने ठीक है। तो फिर मैंने उनसे बोला कि अच्छा ये बात मैंने काफ़ी कुछ बात होने के बाद में उनसे पूछी थी, जो कि थोड़ी सी बात इधर उधर भी चली गई थी कि वो अलग टाइप की बात कर रहे थे, मैं उनसे कुछ और पूछ रहा था। तो लास्ट में जब फ़ोन रखते रखते उनकी ये बात हुई, मैंने बोला कि क्या COVID positive student exam दे सकता है? तो उसने बोला ऑब्वियस सी बात है नहीं दे सकता है, कि नहीं देने नहीं दिया जाएगा। मैंने कहा ठीक है। तो मैंने कहा सर ये बताइए कि आप Exam पोस्टपोन कर नहीं रहे हो, अब जो बच्चा कोविड पॉजिटिव हो जाए उसकी तो कोई गलती है नहीं, तो फिर वो बच्चा Exam कैसे देगा और कब देगा, और नहीं देगा तो उसका तो फ्यूचर बर्बाद, वो तो सालों से तैयारी कर रहा है, उसकी तो नौकरी चली गई, या मान लीजिए उसकी तो मेहनत ही बेकार हो गई, तो उसकी क्या गलती। उसके लिए आपने कुछ ऐसा कोई कोई प्रावधान नहीं लगाया आपने कि ऐसे कोई आपने अरेंजमेंट्स किए हों कि ऐसे लोगों को Exam.
उन्होंने सीधे फ़ोन उठा के काट दिया, यानी कि उनके पास इसका भी कोई जवाब नहीं था, उन्होंने फ़ोन उठाकर काट दिया। मुझे भी समझ में आ गया कि सच बताऊं तो सच में उनके पास भी इस, इसका कोई भी आंसर नहीं था। और तो फिर मैंने फिर इस पर कुछ सोचा, और दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बोलना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ, हालांकि उनके पास तो कोई आंसर नहीं है कि कोविड पॉजिटिव अगर आप हो तो पहली बात तो उन्होंने बोल दिया आप पेपर देने नहीं जा सकते, उनको देने नहीं जाएगा। लेकिन अगर नहीं देने दिया जाएगा तो उस बच्चे के फ्यूचर का क्या, उसके भविष्य का क्या। मैं यहाँ पर दो बातें आपसे बोलना चाहता हूँ। आपको हो सकता है कुछ लोगों को मेरी बात अच्छी लगेगी, कुछ लोगों को मेरी बात बुरी लगेगी, जैसा भी हो आप मुझे बताइएगा, मेरे अपना ओपिनियन है। देखिए दोस्तों, बिल्कुल बात सही है कि अगर हमें कोरोना होता है और हम पेपर नहीं दे पाते हैं तो जाहिर सी बात है हमारी पूरे मेहनत जो है, सालों की मेहनत बेकार हो जाएगी। नौकरी वैसे भी नहीं मिल रही है जल्दी, वैकेंसी वैसे भी जल्दी नहीं निकलती हैं, और अब जो निकली है उसमें भी हमारी क्या गलती अगर हम पेपर देने ना जा पाएँ। दोस्तों इसमें दो बातें हैं। मैं पहली बात आपसे कहूँगा कि देखिए, बहुत बार ऐसा होता है, कोरोना को अलग हटा दो, कभी-कभी ऐसा होता है कि एग्ज़ाम के पहले हमारे साथ कुछ ऐसा हो जाता है कि हम एग्ज़ाम देने नहीं जा पाते। मान लीजिए एक्सीडेंट हो गया, पैर टूट गया, हाथ टूट गया, कुछ भी ऐसा हुआ कि आप पेपर देने नहीं जा पाए। इसमें आपकी भी कोई गलती नहीं, SSC की भी नहीं, सरकार की भी नहीं, तब भी आप पेपर देने नहीं जा पाते हो। मान लीजिए आपको पेपर देने से पहले कोई बहुत बड़ी बीमारी लग गई, कुछ भी हो गया, कुछ भी हो गया, क्या घर में कोई ऐसी प्रॉब्लम हो गई, ऐसा है, केस है हमारे साथ। मेरी एक स्टूडेंट थी, उसका बैंक का पेपर लगा हुआ था, वो बहुत सालों से तैयारी कर रही थी, तो मुझे पता था वो निकाल लेगी, हालांकि उसने दूसरी बार में निकाल लिया, लेकिन पहली बार में जब उसको जाना था वो नहीं दे पाई। तो क्यों हुआ? उसके घर में उसकी सिस्टर का फ्रैक्चर हो गया, उसके पापा की कुछ तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई, तो वो नहीं जा पाई क्योंकि वो अकेली थी, उसको संभालना था, वो पेपर देने नहीं जा पाई। इसमें किसकी गलती हुई? ना उसकी है, ना SSC की है, ना बैंक की है, ना सरकार की है। तो दोस्तों कोविड की जो सिचुएशन है, सच बताऊं तो इसमें अगर आपको कोविड होता है, सच बताएं तो इसमें किसी की गलती तो नहीं है, ना आपकी, ना सरकार की, ना SSC की। तो अगर आप पेपर देने नहीं जा पा रहे हो तो मुझे लगता है SSC भी आपको अलाउ तो नहीं करेगी, और अगर अलाउ नहीं कर रही है तो उसमें गलती तो उनकी भी नहीं है, गलती आपकी। वो आपको कैसे अलाउ कर देगी कि आप बैठ के वहाँ पर पेपर दो। तो ऐसा मत सोचिए कि यार हमें पेपर देने नहीं दिया, हमारा भविष्य बर्बाद हो गया, ऐसा क्या ये वो। तो देखिए बहुत सारी ऐसे दूसरी भी बीमारियां हो सकती है, दूसरे भी आपके साथ प्रॉब्लम्स आ सकते हैं जिसमें आप पेपर नहीं दे पाते हो कई बार। तो उसमें ये चीज़ नहीं हम पूछते हैं कभी किसी से, क्योंकि वो तो हमें पता है हमारी दिक्कत है। तो हाँ, एक चीज़ है, लेकिन दूसरी बात अब मैं आपसे कहना चाहूँगा कि ये एक महामारी है जो पूरे पूरे विश्व में है। भाई किसी का पैर टूटता है वो उसकी इंडिविजुअल प्रॉब्लम है, बाकी सब जा रहे हैं पेपर देने, वो नहीं जा पा रहा है क्योंकि उसका पैर टूटा है। किसी को कोई बीमारी हो गई, उसकी इंडिविजुअल प्रॉब्लम है, वो नहीं जा पा रहा है, वो तब किसी से नहीं बोलेगा कि मैं मुझे बीमारी हो गई थी इसलिए मैं नहीं जा पाया, मेरा तो भविष्य बर्बाद हो गया। लेकिन आज वो कहेगा कि यार SSC ने मुझे पेपर नहीं देने दिया क्योंकि मुझे कोविड हो गया था और उसने पेपर नहीं देने दिया, मेरा तो भविष्य बर्बाद हो गया। क्योंकि ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें सभी लोग ग्रस्त हैं। यहाँ पर मैं दूसरी बात कहना चाहूँगा कि हाँ, कुछ ऐसे अरेंजमेंट्स किए जा सकते थे SSC की तरफ से कि जिस भी स्टूडेंट को अगर कोरोना हुआ है वो अपनी वेबसाइट पर कोई ऐसा लिंक निकालते, कोई ऐसा नोटिस निकालते कि मैं इस डेट से इस डेट तक, इस टाइम से इस टाइम तक एक लिंक एक्टिवेट करेंगे हम लोग, जिसको भी कोरोना पॉजिटिव है, जो भी स्टूडेंट जिसने पेपर भरा हुआ है फॉर्म, वो अपनी जो रिपोर्ट है, जो डिटेल्स है कोरोना की, वो अपलोड करिए, हम उसको क्रॉस वेरीफाई करेंगे, चेक करेंगे, अगर वो सही होंगी तो हम आप लोगों के लिए, उन सभी कोरोना वाले स्टूडेंट्स के लिए एक अलग से डेट बाद में रखेंगे, एक पर्टिकुलर किसी टाइम पे, ऐसा कुछ भी अरेंजमेंट उनको करना चाहिए कि बाद में हम आप सभी बच्चों का पेपर करा लेंगे। एक तो ये चीज़ थी। अब इसमें भी देखो दोस्तों, दोस्तों दो तीन चीज़ें और भी आएंगी। हालांकि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बिल्कुल ऐसे ही करो, ये तो मेरी एक सोच है। SSC के ऑफिशियल्स बहुत हमसे भी बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, वो ऐसा कुछ अरेंजमेंट कर सकते थे शायद, ऐसा हम सबको लगता होगा, मुझे भी लगता है। बट इसमें भी प्रॉब्लम यह है कि बहुत सारे स्टूडेंट नहीं जा रहे हैं Exam देने डर की वजह से। हो सकता है शायद वो उनकी कोई गलत, वो भी कहीं से कोई गलत रिपोर्ट बनवा लें, गलत रिपोर्ट बनवा के या कैसे भी कुछ भी करके बन सकती है, ऐसा नहीं कि नहीं बन सकती, तो वो लोग अपलोड कर दे और शायद इसमें उतना एक, अ, वो ट्रांसपेरेंसी नहीं रह जाएगी कि किस बच्चे को सच में है या किस बच्चे को सच में नहीं है, तो क्योंकि करोड़ों स्टूडेंट है यार, तो मुझे लगता है कि शायद ऐसे केसेस में SSC ऐसा स्टेप ले सकता होता है मे बी, लेकिन नहीं लिया उसने, ठीक है। कर सकता था कि अगर ऐसा कोई अरेंजमेंट करता कि कोरोना पॉजिटिव वालों का हम बाद में Exam करा लेंगे, उसके लिए आप मुझे डिटेल्स दे दो, अपलोड कर दो, हम आपका डेटा रखेंगे और उस डेटा के स्टूडेंट को बाद में करा देंगे, पर्टिकुलर इस डेट से इस डेट तक मुझे आपको डेटा भेजना है, उसके बाद कोई भेजेगा तो अलाउ नहीं करेंगे। कम चांसेस थे कि शायद कोई फर्जीपना इसमें करता, क्योंकि बहुत कम चांसेस है कि कोई फर्जीपना करता, और हो सकता था शायद कुछ केसेस फर्जी आते, बट वो कैसे निपटना नहीं निपटना मेरे ख्याल से वो ज़्यादा अच्छे सोच सकते हैं, हम नहीं। अच्छा, अगर ये भी काम नहीं करता तो मुझे लगता है सबसे बेस्ट जो सोल्यूशन था वो ये था कि जब आपको लगता है कि कोरोना पॉजिटिव का फ्यूचर बर्बाद हो सकता है, कि वो Exam नहीं दे पा रहे हैं, जो कोरोना पॉजिटिव नहीं है वो भी बच्चे नहीं दे पा रहे हैं पेपर, वो भी डर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं बहुत सारे बच्चों को तो भविष्य बर्बाद हो रहा है, आप सीधे Exam ही पोस्टपोन कर दो ना। तो अगर Exam पोस्टपोन हो जाता तो शायद सभी लोग बच जाते और बाद में सभी लोग Exam दे सकते थे, है ना। तो मुझे लगता है, अच्छा कल एक बहुत ही एक ख़ास बात उन्होंने मुझसे बोली, मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा। मैंने उनसे बोला कि सर आपने कभी ये नहीं सोचा कि, उन्होंने मुझसे वो एग्जाम्पल दिया कि आप पोस्टपोन की बात कर रहे हो, ये बताइए कि महाराष्ट्र में तो पूरा लॉकडाउन लगा, ये SSC ऑफिस से मुझसे बोला, आ, ल-, आ, महाराष्ट्र में तो पूरा लॉकडाउन लगा हुआ है, बट वहाँ पर भी तो बच्चे जा रहे हैं ना पेपर देने, सोचो कैसे जा रहे होंगे। इसका मतलब बच्चे बहुत समझदार हैं, वो जा रहे हैं पेपर देने, जबकि दिल्ली, यूपी या वेस्ट बंगाल कहीं भी और देखें तो वहाँ तो ज़्यादा इतना लॉकडाउन भी नहीं है, महाराष्ट्र में पूरा लॉकडाउन है तब भी बच्चे जा रहे हैं पेपर देने, तो जब वहाँ के जा सकते हैं तो यहाँ के तो जा ही सकते, ऐसा उनका कहना था। मैंने बोला आपने ये नहीं सोचा सर कि अगर हज़ारों बच्चा सेंटर पे आएगा तो उनको कोविड पॉजिटिव नहीं हो सकते हैं क्या? बोलो, बोले नहीं ऐसा कुछ, उनके पास जवाब नहीं था। बोले नहीं बच्चे बहुत समझदार हैं और बच्चे जा सकते हैं। तो मैंने बोला ठीक है भाई, बच्चे समझदार है, कोरोना थोड़ी समझदार है।
मैंने चलो ठीक है, उनसे कोई बात ज़्यादा बहस करने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि मुझे पता है कि उनके हाथ में कुछ नहीं, जैसा ऑफिशियल्स कर रहे हैं वैसे वो करेंगे। बट उनका ये मानना है कि बच्चे समझदार हैं, बच्चे अपनी सेफ्टी से जा रहे हैं और जाएंगे और जाते रहना चाहिए, एग्ज़ाम नहीं छोड़ना, ऐसा उन्होंने बोला। मैं आपसे फिर से यही कहना चाहूँगा दोस्तों, आपको अगर कोविड है कोशिश करिए प्लीज़ एग्ज़ाम देने मत जाइए, क्योंकि मैंने कमेंट में पढ़ा सर मुझे कोविड था, मैं तो पेपर दे के आया हूँ, किसी ने मुझे नहीं रोका, क्योंकि उनको पता ही नहीं चला। ये मुझे लगता है थोड़ा गलत है। अगर आपको कोविड है, आपको पता है, तो मुझे लगता है आपको दूसरे लोगों की ज़िंदगी जोखिम में नहीं डालनी है। मैं मानता हूँ कि आप इस समय सिर्फ अपने लिए सोच रहे हैं। वो बच्चा बोलेगा कि सर मुझे बताइए, मुझे कोविड है, मैंने चार साल से तैयारी करी, मेरा भविष्य तो लटक जाएगा ना, मैं क्या करूँगा, मैं एक कोविड के चक्कर भाई सर मुझे बताओ, मुझे आज कोविड है, मैं दस दिन बाद तो ठीक हो जाऊंगा, और अगर मैंने पेपर निकाल लिया तो एक साल बाद मेरी नौकरी भी लग जाएगी, और अगर मैं पेपर देने नहीं गया तो मेरी तो नौकरी चली गई। भाई वो तो यही सोचेगा, तो वो कहेगा सर मैं तो अपने लिए सोचूंगा ना। बिल्कुल बात सही है, वो अपने लिए सोचे, लेकिन मुझे लगता है शायद अपने लिए सोचो, लेकिन यहाँ पर सबके लिए भी थोड़ा सोचना है कि यार कोविड ऐसी बीमारी है कि अगर आप किसी और को देते हो तो मुझे लगता है ये ज़्यादा बेकार है। आप एक बार शायद अगले साल पेपर दे सकते हो फिर से तैयारी करके, बट अगर किसी की कोविड से जान चली गई, कुछ और हो गया, ये थोड़ा बेकार है। तो काफ़ी लोग मुझे लग रहा है कि शायद उन्होंने लिखा है ऐसा कमेंट में कि सर मुझे कोविड था लेकिन मैं देखे आया, कोई कोई समझ ही नहीं पाया, कोई पहचान ही नहीं पाया। तो मुझे लगता है ये हमारा नैतिक धर्म है कि हमें ये काम नहीं करना है, ठीक है। हम एक बार पेपर शायद में भी सोच छोड़ सकते हैं, लेकिन पेपर छोड़ने का कष्ट भी उतना ही है जितना कोविड में पेपर देने का कष्ट है। दोनों ही बातें अपने अपने आप में सही है। आप डिसाइड करिए क्या सही है क्या गलत है। क्या कोविड पॉजिटिव लोगों को पेपर देने जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए? मुझे लगता है बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। बट वो बच्चा कहेगा सर मेरी मेहनत का क्या, मेरे कोविड पॉजिटिव होने से मेरा तो भविष्य बेकार हो जाएगा। उसकी बात अपनी जगह सही है, हमारी बात अपनी जगह सही है। तो ये एक ऐसी चीज़, मुझे लगता है सबका एक ही सोल्यूशन था कि एग्ज़ाम को ही थोड़े दिन तक पोस्टपोन कर देना चाहिए था, सारी प्रॉब्लम्स ठीक हो जाती। लेकिन वही है कि जब भर भर के SSC को हमने बोला था, है ना, सभी ने बोला था कि ऐसा करती है वैसा करती है। आज उन्होंने पता है एक जवाब क्या दिया? आज उन्होंने मुझे एक जवाब ये दिया, जब मैंने सुना तो मुझे लगा कि हाँ यार, उन्होंने एक बात बोली इनडायरेक्टली कि आप पेपर पोस्टपोन करने की बात कर रहे हो। वो मैंने उनको बताया कि मैं एक एजुकेटर हूँ। बोले आप पेपर पोस्टपोन करने की बात कर रहे हो? बोले आपको बच्चों के वक्त का कोई अंदाज़ा नहीं, उनके टाइम, उनका जो टाइम ख़राब होगा आपको उसकी चिंता नहीं है। उन्होंने बोला बच्चों का टाइम ख़राब होगा। ये बच्चों का टाइम ख़राब होने वाली बात एक्चुअली उन्होंने नहीं, ये हम ही लोगों ने उनके दिमाग में डाली हुई है, आपको जानते होंगे दोस्तों। इसीलिए Unacademy किसी भी ऐसे आंदोलन में साथ नहीं देती या कभी भी ऐसे आंदोलन में जल्दी नहीं आती साथ में, क्योंकि देखिए मुझे पता है आज ऐसी सिचुएशन आ गई, आज SSC Exam करा रही है, पोस्टपोन नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि हम ही लोगों ने कर करके कर करके तुम टाइम ख़राब करते हो, रिजल्ट टाइम पर नहीं, तो उन्होंने बोला ठीक है अब तुम एग्ज़ाम ही करवा लो, अब तुम एग्ज़ाम ही ले लो और हम एग्ज़ाम पोस्टपोन नहीं करेंगे, कर लो अब तुम एग्ज़ाम।
वही चीज़ें हैं, इसीलिए बहुत सोच समझ के चीज़ों को करना चाहिए, बहुत सोच समझ के बातों को बोलना चाहिए। खैर वो चीज़ें अलग है, ये चीज़ें अलग है। I hope कि आप मेरी बात समझ गए होंगे। COVID Positive Students पेपर देने ना जाएं प्लीज़, और बाकी जो लोग जा रहे हैं वो बिल्कुल जाइए, सेफ्टी से जाइए। सेंटर्स पे पूरा प्रिकॉशन लिया जा रहा है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, दूरी बनाई जा रही है। बस आप अपने घर से सेंटर तक सुरक्षित जाइए, सुरक्षित आइए, सेंटर पे दिक्कत आपको नहीं होगी। अगर आप सेफ्टी से जाते हैं, प्रॉपर मास्क वगैरह, शील्ड वगैरह पहन के जाते हैं, सैनिटाइज करके जाते हैं, मुझे लगता है शायद प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए और बिल्कुल भी नहीं होगी। आप मेहनत करके जा रहे हो, ईश्वर आपके साथ है, आ, मेरी ब्लेसिंग्स आपके साथ है, और जाइए, पेपर देकर आइए अच्छे से, बिल्कुल परेशान मत होइए। All the best and thank you.